एकर प्रताब गरतर संपूर्ण राजस्थान को कवा करते हैं हम राजस्थान की हर ख़बर देखते रहे डीपी के न्यूज पर ग्यलोत एकला करमजारियों को देंगे नहीं साल में गिफ्ट कलर ग्रेड को सच्चुवाले सेल्विसिस के वराबर सेल्वी परमोशन जाजबर में वाजबा की जन्रा क्रोश सभा आयोजित राज़े सवा सांसर डॉक्टर किरोडी लाल मीना ने कॉंग्रिस सरकार पर साला निशाना सिरोई में सेम लोडाने का वार्दान सावित हो रही है चरंजिवी स्वास्ते योजना अगरपालिका चेतर में बनने वाली एक बहुत बड़ा गिफ्ट देने वाले हैं कलर्क गरेड़ वाले करमचारियों को पिछले 20 सालों से चली आ रही सबसे बड़ी मांग जल्द पूरी हो सकती है मुख्यमंत्री परदेश के एक लाग से ज़दा कलर्क गरेड़ वाले करमचारियों को सच्चिवाले सर्फिस के बराबर वेतन और परमोशन देने की तैयारी में है इसके लिए सीम ने 28 दिसंबर को कुछ करमचारी नेताओं को मिलने के लिए अपने घर बुलाया था नेताओं ने बताया कि पहली बार किसी सीम ने अपचारिक टेबल कूर्सी की बाचीत की बजाए सभी को अपने पास सौफ़े पर बैटा कर बात की इस पर मोखे पर राजस्तान टोरिजम डवलप्मेंट को उप्रेशन के चेर्मेंद दिरमेंदर राठोड और घहलोत के प्रमुक सासन सचीव सीमो कुल्दी प्रांका भी मोचूद थे स्टेट फाइनेस डिपार्टमेंट ने इस डिमांड को लेकर स्टड़ी भी शुरू कर दी है इस वीच परदेश के साड़े साथ लाख रमचारी और तीन लाख पैंशनर्स के विपिन गुद्दों पर विच्चार करने वाले परोकर मिक सचीव खेमराज चोद्री की अधिक्षिता में गटित कमिटी ने वी सीम घलोत को शनिवार शाम को अपनी रिपोर्ट सौंगती ह बांसूर में बिगड़ती यतायात विवस्ता को लेकर स्थानिया अपजिला अस्पताल इंचार्ज भूरा सिंग बेंसला ने अपील की कि बांसूर में अबजिला अभी मेन बजार में कारे रत है या मार्केट होने के कारण इदर उदर खड़े होने वाहनों की वज़े से आम जाम लगना आम बात हो गई उसकी व्यवस्ता को लेकर अस्पताल पर श्यासन ने तो पार्किंग व्यवस्ता शुरू कर दी लेकिन मरीज के साथ आए परीजनों द्वारा सादनों को बारी व्यवस्ता तरीके से खड़ा कर दिया जाता है अदर उनसे अपील है कि अपने वाहनों को पार्किंग में खड़ा करे या कहीं सरुक्षित जगापर व्यवस्ती तरीके से खड़ा करें किसे मार्केट में जाम की स्थिती पैदा ना हो सिरोई में विकास के लिए विकास का लाप देने के लिए सिक्षा की पहली सीडी है और जिस विक परिवार में सिक्षा है वो परिवार कभी पीछे नहीं रह सकता ये बात विदायक वैब मुक्यमंतरी के सलाकार से हम लोडा ने कालेंडरी में हिकावारी गाड़ी के लोकारपन समारों में मुक्यतिती के रूप में जनताख की बीच व्यक्त किये आरके ट्रेश्ट बंगलरू के चेर्मेन रमेश कुमार पीशा ने अपने मात्र भूमी में सिक्षा की अलक जगाने के लिए ये चलता फिरता मुबाइल वान शिरू किया है ये प्रियास है कि इस गाड़ी के मादिम सहर आयूवर का वेक्ती वो सीखे जो उसकी पसंद है शेरगर के पुरविदायक बाबू सिंग राठोड मात्मा गांदी अस्पताल जाकर सभी भरती गायलों के कुशल शेम पूछी राठोड ने बताए कि गैंस तरासिदी में अब तक चोटे बड़े कुल 35 मोते हो चुकी है जो की बहुत बड़ी दुख्द है अस्पताल में भरती अब साथ गायल खत्परे से बार है राठोड ने अस्पताल परशासन को मिलकर उनकी तब्यत की जानकारी ली है जोधपुर में और वर्ष की बादी स वर्ष भी जोधपुर के रावना चबूत्रा मैदान में पष्चिमी राजस्तान उद्योगः under शिल्प मेले कायोजन किया भूमी पूजन कायोजन किया वुमी पुजन कारे करमे राजय बाल सरक्षन आयोग के अध्यक्षत संगीता बेनिबाल विदायक मनीशा पमार, महापोर उत्रकुंती परिहार, विदायक सरीर सुर्या कांत व्यास संभागी आयोगत के लास चन मिना, जिला कलेक्टर हिमान्चु गुपता वे निदेशक सुनील परिहार सहीत कई गणमाने लोग मौजूद थे मेला सियोजग सुनील परिहार ने बताया कि जिला उध्यों केंदर मरूदरा इंड़स्ट्री जैसोशेसन के और जिला परशासन के सियुक्त तत्वधान में रावन चबूत्रा मैदान में 6 जनवरी से 15 जनवरी तक पष्चमी राजस्तान उध्योग अस्तशिल पमेले का आयोजन किया जा रहा है जाजपुर वदान सभाचेतर में भाजपा की जन्ना क्रोश मा सभा की रोडी लाल मीना की अदेख्षता में संपन हुई सभा की शुरुवात के साथ ही मंच पर बैटे सभी नेता उने परधान मंतरी अंदरेंद्र मोदी की माता की तस्वीर के सामने पुश पर फित कर वुष्टर धांच लियर पित की में भाजपा की आईवजी जन्ना क्रोश सभा को संबोधित करते वे सांसे डॉक्टर के रोडी लाल मीना ने परधेश के कौंगरेस सरकार पर जम कर हमला बोला और का की राज़स्तान में कौंगरेस के कुश शासन जंगल ब्राज और ब्रिश्टर चार के खिलाब बाजपा की जन्ना क्रोश यात्रा को अपार जहन समर्थ मिला है कौंगरेस की जन विरोधी नीटियों से आम जन्नता तरस्त है राजस्तान में पुने सुशासन कायम करने के लिए कॉमरेस को सत्ता से बेदखल करने का हम सब संकल्प लें कि लेकिन सरकार सीवेगी जाज इसलिए कराना नहीं चाहती कि रीट पेपर में चार पांच को सताधारी दल के बड़े नेतां की मिली भगत से गौरत भंदा चला है इससे राजस्तान के बेरोजगारों का भौष्त चौपट हो रहा है उन्हें में राजस्तान के मुकूंत्री से महां करूंगा कि सीवेए की जाज कराई जाए और इस बार-बार पेपर लिखों बंद किया जाए का अंग्रेश के नेता रहुल गांदी की बार जो रोड़ यात्रा राजस्तान में कितनी परभावी और कितनी दंदा को पर्भावी तरभाए कि इस उपारे में आप क्या कर नदर दो वैसे एक परियतन पर निगले थे राजनेतिक परियतन थाउन का क्या है हमारी जो आज सबा हुए जाजपों में उतनी भीडि जबा में त्रिक आग्रों गांधिल है नहीं ठीक है औरा जिश्तान और जबसेषा है ने कार्य कारेकरम किया भी तो लिकिन उसका कोई मैसे इसली नहीं दे पाए कि राजस्तान में देश की सबसे जज्यादा मे अगर देव साथ वी तुरह से खबर जिनाश्चीवगंज में मुख्य मंत्री सिलाकार वे विदायक सेम लोड़ा ने कहा से नागरीकों को 10 लाख रुपे तक का मफ्त फिलाज उपलप्त हो रहा है। मैदुरुगटना में मृत्यू होने पर 5 लाख तक की राशी परीजनों को दी जा रही है। विदायक लोडा शुकरवार को नगरपाली का परीसर में आयोजित कारेकर में उपस्तित नागरीकों को संबोधित कर रहे थे। इस मौके पर विदायक ने नगरपाली का चेतर के 60 लाभामित परिवारों को परधान मंत्री आवास की सुईकर्थी पत्र परदान किये। इसके लाभा पाली का चेतर में बजट गोशना के तैत निर्मित होने वाली 45 सडकों का शिलान्यास किया। वक्ता के रूप में मोजोद भाजबा परदेश रुपा देक्शन अरायन सिंग देवल ने संबोधित करते वे राज्य की कॉंगरेस सरकार को किसान विरोधी सरकार वे किसानों को लूटने वाली सरकार बताई। साथ उन्होंने भाजबा सरकार की योजनाओं के नाम बदल कर अपनी योजनाओं को चालू करने वाली सरकार बताई है। उन्होंने का कि कॉंगरेस सरकार जुमलेबाजी वाली है और अत्याचारी वाली सरकार है। काफी परिशानी का सामना करना पड़ रहा है। तो फिर काई से पानी भरे बताऊ आप। नल्बी नहीं आते हैं और पाच इंची पाइपलेंड जोरुड है डलवानी। नहीं डलवागे हम लट्यम तक शिकायत करेंगे इनकी। सब्सक्राइब करेंगे हैं। ना कोई जवाब दर विक्ति हैं। अब यहीं हमार समझे किसके सामने सुनाए हम। कुद्पर के नागोरी गेट थाना पुलीस ने धारदार हतियार से हत्या करने का प्रियास करने वाले दो आरुपियों को शुकरबार रात को गरफतार कर लिया। जने आज शनिवार को पुलीस कौर्ट में पेश करेगी नागोरी गेट थाना दिकारी शेश करन ने बताया कि एक नवंबर को प्राथी इंद्रा देवी द्वारा थाना नागोरी गेट में उपस्तित होकर रिपोर्ट दी थी कि मेरे पती वे मेरे पुत्र घर में बैठे थ पुलीस उपायोत नाजी मली, एस पी लादुराम के सूपर विजन में थाना दिकारी शेश करन के ने फिरतों में टीम बनाई जिसमें दो आरोपियों को नागोरी गेट शेतर से गिरफतार कर दिया जिसमें उनके साथ मार्पिक, घर में बुशकर मार्पिट की बुगत में दर्च करवट किया गया था, उसमें आज दो लोगों को पुगिरफतार किया गया है, अकाश और संधिया सर और भी इनके कोई अपरादी रिकोर्ट सामना है, अपरादी रिकोर्ट के बारे में हम दो चाले करने को पुगत कर आदिया, रिपोर्स मंगा है वहाँ से अधिया परदेश के शोपूर में नवर्ष की परोव संधिया से पुलिस चोकस रहीगी, CCTV कैमरो वे पुलिस पैट फॉलिंग पार्टियों द्वारा पूरे लाके पर पुलिस की पैनी नजर रहीगी, शरापी कर वहाँ चलाने वाले वे बगर पुलिस को से चीट के परवाई होगी, शोपूर पुलिस अधिक्षा कालोक सिंग द्वारा पुलिस को नवर्ष के अवसर पर चाक चौबन पुलिस व्यवस्ता लगाने के निर्देश दिये, जिसमें सभी थाना परभारियों को नवर्ष के परोव संधिया में ही करमचारियों को ज्यूटी पर पावन करने की हिदायद दी गई है जब भावन करने की हिदाने के अवसर लिवस्ता लगाने के विदा जब देख में है